Hello everyone, welcome back my channel education point Adda. आज हम लोग क्लास टेंथ Quadratic Equation को एक फुली Introduction वीडियो आपको साथ डिस्कस करने वाले हैं। और जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर कर दीजिए। तो आज हम लोग सीखने वाले हैं Quadratic Equation, यानी कि आपका फोर्थ चैप्टर है क्लास टेंथ NCERT का। तो आपको बेसिक Introduction आपको बताया जा रहा है कि क्या-क्या होता है, किस तरह से आपको क्वेश्चन सॉल्व करना है, कौन-कौन से क्वेश्चन आते हैं और कितने मार्क्स तक पूछ सकता है। तो देखिए Quadratic Equation, सबसे पहले Quadratic Equation होती क्या है वो मैं आपको बता दूँ। देखिए डेफिनेशन लिखी हुई है, the quadratic equation is the polynomial equation. जो Quadratic Equation होती है वो Polynomial इक्वेशन होती है in a single variable with degree 2। जो सिंगल वेरिएबल यानी वेरिएबल का मतलब एक एक्स वाई जेड, यानी कोई भी एक एक्स होना चाहिए, ठीक, एक्स में होना चाहिए या तो वाई में होना चाहिए या कोई भी अल्फ़ाबेट में होना चाहिए, पर वो सिंगल होना चाहिए वेरिएबल में और उसकी डिग्री 2 होनी चाहिए, ये कंपलसरी है। तो वो क्या बन जाती हैं, Quadratic Equation बन जाती है। फॉर एग्जांपल जैसे मैंने लिखा है एक्स स्क्वायर, तो ये क्या है आपका Quadratic Equation है। अब इसके बगल में भी देखिए आपके सामने लिखा हुआ है x square plus two x plus four, तो ये भी एक Quadratic Equation है। यहाँ पे क्या देखिए वेरिएबल्स सिंगल है और डिग्री इसकी कितनी है, 2 है, तो एक्स स्क्वायर है plus two x plus four, तो इस तरह से ये Quadratic Equation है। तो आप नोट पॉइंट ले लीजिए, it is an algebraic expression with degree 2, जिनका बीजगणितीय प्रसार के साथ और उनकी पावर 2 होनी चाहिए। तो इस तरह से एल्जेब्रिक इक्वेशन जो होती हैं वो कहलाती हैं आपकी Quadratic Equation. ठीक, मैं बहुत ही इजी से बता रहा हूँ। ठीक, every quadratic equation has two solution, जितने भी Quadratic Equation होंगे उनके दो सोल्यूशन कंपलसरी हैं, यानी कि दो इक्वेशन सोल्यूशन होते ही हैं। तो every quadratic equation has two solution. Copy pen पर नोट कर लीजिए, यहाँ से यहाँ तक आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए और इसको आप राइट डाउन कर लीजिए कॉपी पर। अब देखिए क्या है standard form of quadratic equation. Standard form क्या होती है वो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। तो देखिए स्टैंडर्ड फॉर्म क्या होती है, a x square plus b x plus c equal to zero. आप इस तरह का फॉर्मेट आप जब देखेंगे तो वो Quadratic Equation होती है स्टैंडर्ड फॉर्म। ठीक, तो a x square plus b x plus c equal to zero. और नोट पॉइंट पे लिखिएगा कभी भी ये जीरो कभी भी ये x जीरो नहीं होता, ठीक। जो आपका जो एक्स स्क्वायर वाला टर्म कोफिशिएंट होता है ए, तो वो कभी भी जीरो नहीं होगा। तो बस ये आप समझ लीजिए, यानी कि एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट क्या है ए, और ए कभी जीरो नहीं होना चाहिए, ठीक। एक्स जैसे मैंने लिख दिया है, एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट कभी जीरो नहीं होना चाहिए, ठीक। यहाँ तक आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, चाहे वीडियो को पॉज कर कर इसको नोट कर लीजिए। आई होप यहाँ तक जरूर समझ आया होगा मैंने आपको जितना बताया। तो standard form of quadratic equation क्या होती है, a x square plus b x plus c equal to zero. A कभी भी जीरो नहीं होना चाहिए, एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट कभी भी जीरो नहीं होना चाहिए। अब मेथड बात करते हैं Quadratic Equation को किस तरह से सॉल्व कराता है। तो देखिए मेथड ऑफ Quadratic Equation, तो यहाँ दो मेथड मैं आपको बताऊंगा जो आपके सिलेबस में है। एक तो है factorisation method, दूसरा है यूजिंग क्वाड्रेटिक फार्मूला। देखिए आप factorisation method एक आपको पढ़ना है, दूसरा आपको पढ़ना है यूजिंग क्वाड्रेटिक फार्मूला। तो हम लोग पहला डिस्कस करते हैं यानी कि factorisation method. तो देखिए factorisation method क्या है, सबसे पहले आप उसको देख लीजिए किस तरह से सॉल्व करते हैं वो आपको मैं बता रहा हूँ। देखिए factorisation method, सबसे पहले तो आप स्टैंडर्ड फॉर्म में किसी भी इक्वेशन को, Quadratic Equation को चेंज करना होगा। तो सबसे पहले आप याद रख लीजिएगा इस फॉर्मेट में होना चाहिए a x square plus b x plus c equal to zero. इस तरह से आपको पहले Quadratic Equation को बनाना पड़ेगा अगर नहीं दिया होगा। अगर दिया है तो कोई बात नहीं, अगर नहीं दिया है तो आपको इस फॉर्मेट में बनाना होगा। जैसे इस क्वेश्चन में मैं एग्जांपल में लिखा हुआ देखिए two x square minus five x plus three, ये देखिए एक स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखा हुआ है पहले ही से, ठीक है। आप देखिए कंपेयर कर सकते हैं a x square plus b x plus c equal to zero. अब देखिए factorisation method होता क्या है, तो देखिए सबसे पहले जो एक्स स्क्वायर का कॉफिशिएंट है यहाँ टू और कांस्टेंट का मल्टीप्लाई करते हैं, क्योंकि बीच वाला मिडिल टर्म हमें बनाना होता है, यानी कि इसमें क्या मिडिल टर्म क्या है, माइनस का फाइव एक्स। इनका ये थ्री और टू का जब मल्टीप्लाई करेंगे तो आता है सिक्स, और सिक्स को ऐसा स्प्लिट करके, ऐसा मल्टीप्लाई डिवाइड सब्ट्रैक्ट कुछ भी करके तो आपको बीच वाला टर्म बना होता है। एक पहले मैंने इसका मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है, तो मल्टीप्लाई करा आपको कितना हो गया सिक्स, तो सिक्स का आपको फैक्टर निकालना है, उस फैक्टर का एडिशन या सब्ट्रैक्ट करके हमें मिडिल टर्म बनाना होता है। तो मेथड आपको समझ में आया। तो देखिए सबसे पहले आप एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट टू है और कांस्टेंट टर्म थ्री है, इनका मल्टीप्लाई कीजिए कितना आया सिक्स, उस सिक्स का आप फैक्टर निकालिए, उस फैक्टर से प्लस या माइनस करके एडिशन या सब्ट्रैक्ट करके बीच वाला टर्म बनाना होता है, यानी कि बीच वाला टर्म को बनाना होता है, मिडिल टर्म को। तो देखिए इसका फैक्टर क्या निकला, टू और थ्री है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे हमें क्या लाना है, माइनस का फाइव लाना है, तो माइनस का टू कर दीजिए, माइनस का थ्री, ये ऐड हो जा रहा है। देखिए माइनस का टू माइनस का थ्री क्या बनाते हैं, फाइव बनाते हैं माइनस का। तो ठीक है, मैंने यहाँ लिख दिया। तो देखिए पहला वाला टर्म ऐसे उतार दिया, टू एक्स स्क्वायर माइनस का टू एक्स माइनस का थ्री एक्स, ठीक, साथ में एक्स लिखा हुआ तो आपको एक्स के मल्टीप्लाई करना पड़ेगा इसमें। तो माइनस का टू एक्स माइनस का थ्री एक्स माइनस का टू एक्स माइनस का three x plus three equal to zero. अब शुरू के दो टर्म होते हैं उनसे कॉमन लिया जाता है। कॉमन का मतलब उभयनिष्ठ, ठीक। यहाँ पे देखो टू एक्स स्क्वायर है, यहाँ टू एक्स है, तो टू एक्स आपने कॉमन ले लिया, तो अंदर क्या बचा इन दोनों में से, एक्स बचा इधर से, टू एक्स स्क्वायर से एक्स और यहाँ टू माइनस टू एक्स से एक्स से वन, तो एक्स माइनस वन बचा। ऐसे ही ये लास्ट वाले टू टर्म को ले लेंगे और हमें क्या लाना है, देखिए माइनस का है तो माइनस कॉमन ले लीजिएगा, तो यहाँ माइनस है यहाँ प्लस है, तो माइनस का थ्री मैंने कॉमन ले लिया, एक्स माइनस वन बचा। देखिए दोनों में सेम बनना चाहिए, अगर सेम नहीं बनना है तो आप समझ जाइए कि, कि हमारा जो फैक्टर मैंने करा है वो गलत है, ठीक। तो दोनों सेम हो गया। अब दोनों में से देखिए क्या बचा, एक बार बचा एक्स माइनस वन और two x minus three equal to zero. अब देखिए आई होप यहाँ तक आपको समझ में आया हो गया। अब क्या करना है, जो एक्स माइनस वन है उसको बराबर करना है जीरो के, यानी कि Quadratic equation है तो दो सोल्यूशन होंगे, तो एक्स इक्वल टू वन आ जाएगा। दूसरी बार हम ले लेंगे टू एक्स माइनस थ्री को, two x minus three equal to zero, three को उधर ट्रांसपोज करेंगे प्लस का थ्री हो जाएगा, टू एक्स मल्टीप्लाई में लिखा हुआ है टू, तो डिवाइड कर देंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा थ्री अपॉन टू। यहाँ देखिए दो हमारे आंसर निकल आए हैं। इस तरह से हम लोग factorisation method का यूज़ करते हैं Quadratic equation को सॉल्व करने के लिए, ठीक। जल्दी से आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर आप इसकी प्रैक्टिस करिएगा। बहुत सारे Quadratic equation हैं आपकी बुक में, आर एस अग्रवाल, आर डी शर्मा काफ़ी से हैं, आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। ठीक, अब बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट मेथड यानी कि यूजिंग ऑफ क्वाड्रेटिक फार्मूला। अब देखिए यूजिंग ऑफ क्वाड्रेटिक फार्मूला, सबसे पहले आप स्टैंडर्ड फॉर्म में आपको कन्वर्ट करना होगा। अगर दिया है तो कोई बात नहीं, अगर नहीं दिया है तो आपको पहले आप स्टैंडर्ड फॉर्म में कन्वर्ट करेंगे। तो स्टैंडर्ड Quadratic equation क्या होती है, a x square plus b x plus c equal to zero. ये होती है स्टैंडर्ड फॉर्म Quadratic equation की। अब क्वाड्रेटिक फार्मूला क्या होता है वो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। तो देखिए एक्स इक्वल टू माइनस का b plus minus under root b square minus four a c upon two a, यह हम लोग लिख सकते हैं, और माइनस का b plus minus under root d upon two a. तो ये ए बी सी की वैल्यू आपको कहाँ से निकलेगी, Quadratic equation से जो आपको आपको दी गई है।
स्टैंडर्ड इक्वेशन से आपको कंपेयर कर देंगे, ए बी सी की वैल्यू आपको निकल आएगी। और ये हो गया Quadratic equation formula. या डी निकालना होता है तो डी की वैल्यू क्या होता है, डिस्क्रिमिनेंट होता है, हम्म, तो d equal to b square minus four a c, ठीक। तो यहाँ पे हम लोग डी भी रख दिया। देखिए मैंने दोनों फॉर्मूले बता दिए, आप चाहे ये लिखिए चाहे ये, दोनों का मतलब एक ही होता है, बट वैल्यू आपको निकालनी होगी। तो डी इक्वल टू क्या होता है, माइनस का बी, बी स्क्वायर माइनस का ए फोर ए सी, ठीक। तो ये डिस्क्रिमिनेंट आपका निकल आएगा, तो d equal to b square minus का फोर ए सी, ठीक। ये क्वाड्रेटिक फॉर्मूला था। अब पढ़ते हैं हम लोग nature of root से। देखिए nature of root से हर साल आपका एक या दो नंबर का क्वेश्चन जरूर बनता है। एक नंबर को तो बिल्कुल कंपलसरी है कि ये आपसे पूछेगा ही पूछेगा, ठीक। तो देखिए nature of root में सबसे पहले क्या चीज़ है। अब देखिए nature of root हम लोग किसी Quadratic equation का कैसे पता करेंगे, तो देखिए जब डिस्क्रिमिनेंट निकाल लेंगे, जैसे आपने डिस्क्रिमिनेंट निकाल लिया तो case first case second case third, यानी कि कंडीशन फर्स्ट थर्ड और सेकंड अगर फॉलो होती है तो देखिए d ग्रेटर देन जीरो, अगर d की वैल्यू जीरो से बड़ी है तो क्या होता है, ये देखिए आप नोट बनाते चलिएगा, तो टू, टू रियल रूट्स होते हैं, तो टू डिस्टेंस रियल रूट्स होते हैं, मतलब x की वैल्यू ऑलवेज पॉजिटिव होगी, ठीक। दो वैल्यू होंगी x की पॉजिटिव होगी, यानी कि जब d की वैल्यू जीरो से बड़ी होती है तो क्या होगा, d की वैल्यू जब जीरो से बड़ी होती है टू रियल रूट्स होते हैं। देखिए मैंने रूट्स निकाल के फॉर एग्जांपल आपको बताया हुआ है अलग से, x equal to one और x equal to three, इस तरह आएगा तो आप समझ जाएंगे तो क्या होते हैं, रियल रूट्स होते हैं। अब next condition d equal to zero होगा, जब d की वैल्यू जीरो के बराबर होगी तो फिर क्या होगा, टू इक्वल रियल रूट्स, यानी कि दो जो रूट्स निकलने हैं वो दोनों इक्वल होंगे। यानी कि सपोज that मान लीजिए x equal to six है, फिर दूसरी x की वैल्यू भी सिक्स है, तो इस तरह से आपके टू इक्वल रियल रूट्स पता चल जाते हैं। और लास्ट कंडीशन क्या है, d लेस देन जीरो, जब d की वैल्यू जीरो से छोटी होगी तो क्या होगा, नो रियल रूट्स, यानी कि नो सोल्यूशन, तो नो रियल रूट्स। इस तरह से ये आपकी nature of root आपने पता कर लिया। और एक एग्जाम्पल हम लोग समझते हैं बहुत अच्छे तरीके से। तो देखिए, देखिए मैं एक एग्जाम्पल आपको समझा रहा हूँ, जैसे टू एक्स स्क्वायर माइनस का five x plus three equal to zero. अब मुझे इस, इस क्वेश्चन के रूट्स पता करने हैं और क्वाड्रेटिक फॉर्मूला से हम लोग रूट फाइंड करेंगे, तो किस तरह करते हैं वो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। तो सबसे पहले आप देखिए जनरल इक्वेशन से यानी स्टैंडर्ड इक्वेशन से आपको कंपेयर करना होगा। Two x square minus five x plus three, तो यहाँ ए क्या है टू है, बी क्या है माइनस का फाइव है, सी क्या है थ्री है। अब डिस्क्रिमिनेंट निकालेंगे, डी इक्वल टू क्या था b square minus four a c, b की वैल्यू रख दीजिए माइनस फाइव का स्क्वायर माइनस फोर, सी कितना था टू था, ए कितना था टू था, सी कितना था थ्री। मल्टीप्लाई कर देंगे, ये जो फाइव का स्क्वायर करेंगे माइनस फाइव का तो फाइव आ जाएगा, ट्वेंटी फाइव आ जाएगा, माइनस का ट्वेंटी फोर। जब इसको सॉल्व करेंगे तो वन आ जाएगा। तो देखिए यहाँ डी की वैल्यू क्या आ रही है जीरो से बड़ी, तो nature of root कैसे पता करेंगे, डी इक्वल टू क्या है जीरो से बड़ी है जब डी की वैल्यू, तो क्या होगा टू रियल रूट्स निकलेंगे। यानी कि आपको पता चल गया कि जब डी की वैल्यू जीरो से बड़ी होगी यानी कि डी ग्रेटर देन जीरो, तो टू डिस्टिंक्ट रियल रूट्स, तो आपके दो रियल रूट्स निकल आएंगे। ठीक, I hope यहाँ तक आपको समझ आएगा। अब देखिए Quadratic Equation को हम लोग सॉल्व करते हैं और रूट फाइंड करते हैं। ठीक, यहाँ तो आपको नेचर पता चल गया रूट के कैसे होगा। ठीक, अब हम लोग फाइंड करते हैं रूट्स। देखिए formula हम लोग ने पढ़ा था, क्या होता है formula, x equal to minus का b plus minus under root b square minus four a c upon two है। अब जो हम लोगों ने वैल्यू यहाँ से ए और बी सी की वैल्यू रखी थी यहाँ पे आप रख दीजिएगा, तो माइनस पहले लिखा हुआ था तो माइनस, फिर ब्रैकेट में minus five plus minus under root minus five का square minus four multiply two multiply three upon two a, a कितना है टू, तो आप इसको सॉल्व कर लीजिएगा क्या आ जाएगा, तो प्लस माइनस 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 क्या हो जाएगा प्लस प्लस माइनस हो गया। ठीक, अंडर रूट माइनस फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव और इसको सॉल्व करा ट्वेंटी फोर अपॉन फोर, तो प्लस ये देखिए प्लस का फाइव आया है तो प्लस लिखते नहीं हम लोग, plus minus under root one upon four. अब एक बार आप क्या इस प्लस को ले लीजिएगा और एक बार माइनस को लीजिएगा, एक्स की वैल्यू हमें रूट निकल आएगा। तो एक बार देखिए वन का अंडर रूट स्क्वायर करते हैं तो क्या होता है वन ही होता है, तो ये आ जाएगा five plus minus one upon four. एक बार आप प्लस से सॉल्व कर लीजिएगा, एक बार माइनस से सॉल्व कर लीजिएगा। देखिए मैं एक बार प्लस से आपको सॉल्व कर रहा हूँ, तो देखिए x equal to five plus one upon four, तो कितना हो जाएगा सिक्स अपॉन फोर, टू के टेबल में दोनों आते हैं तो मैंने डिवाइड कर दिया थ्री अपॉन टू, ये हमारा पहला रूट निकल आया। आप लोग देख रहे होंगे ये पहला रूट है। इसी तरह से हम लोग क्या सेकंड रूट निकालते हैं। सेकंड रूट क्या है, x equal to five minus का वन अपॉन फोर, तो फाइव में से वन गया तो फोर अपॉन फोर, तो क्या आना है वन। तो इस तरह से ये दो रूट पता चल जाएंगे। I hope यहाँ तक आपको समझ आया होगा। ये था आपका Introduction पार्ट। अब हम लोग नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं 4.1 जो आपके NCERT की एक्सरसाइज है। और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर कर दीजिएगा, जिससे कि हम आपके लिए अच्छी से अच्छी, बेहतर से बेहतर वीडियो बना सकें। Thank you so much, मिलते हैं फिर नए वीडियो में, तब तक गुड बाय।